जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल में। आज की वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए यहाँ पर हिंदी साहित्य की बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर। ये अपना प्रैक्टिस टेस्ट सातवां है, अपने यहाँ पर बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन कवर करेंगे, पचास क्वेश्चन। तो वीडियो को पूरा अवश्य देखना है। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो की जानकारी सबसे पहले आपके यहाँ तक पहुंचे। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करना है और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। आज का अपने यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, तो देखिए आज का अपना ये फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है। क्या दिया गया है? रस्म रिवाज भाखा का दुनिया से उठ गया है, ये किसकी पंक्ति है, ये आपके लिए बताना है। आज का फर्स्ट क्वेश्चन है और इसका जो सही आंसर है, ये पंक्ति बताना है किसकी ये पंक्ति है। तो आपका यहाँ पर सही आंसर है विकल्प नंबर सी, सदा सुखलाल नियाज आपका यहाँ पर सही आंसर है विकल्प नंबर सी। अगला क्वेश्चन क्या है, देखिए मुंशी की उपाधि किसे मिली हुई थी? आंसर बनता है आपसे, तो आप कमेंट में आंसर जरूर बताएं क्या होगा इसका सही आंसर। मुंशी की उपाधि किसे मिली हुई थी ये आपके लिए बताना है। तो क्वेश्चन नंबर दो का सही आंसर आपका जो यहाँ पर है वह है विकल्प नंबर डी, यानी कि सदल मिश्र। सदल मिश्र आपका यहाँ पर सही आंसर है। लाल चंद्रिका रचना किसकी है? लाल चंद्रिका रचना बताना है क्वेश्चन नंबर तीन का सही आंसर। लल्लू लाल, सदल मिश्र या सदा सुखलाल या इंसा अल्लाह खां। तो आपका सही आंसर है क्वेश्चन नंबर तीन का विकल्प नंबर एक, यानी कि आपका राइट आंसर है लल्लू लाल। लल्लू लाल आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है उदयभान चरित किसकी रचना है? उदयभान चरित किसकी रचना है? क्वेश्चन नंबर चार आपसे यहाँ पर पूछा गया है, उदयभान चरित किसकी रचना है? तो क्वेश्चन नंबर चार का आपका जो सही आंसर है क्या है राइट आंसर क्वेश्चन नंबर चार का? तो आपका बी यहाँ पर राइट आंसर है, यानी कि इंसा अल्लाह खां। इंसा अल्लाह खां की ये जो है रचना है उदयभान चरित। अगला क्वेश्चन क्या है, देखिए आगरा से निकलने वाला बुद्धि प्रकाश साप्ताहिक पत्र किसने निकाला था? राजा लक्ष्मण सिंह या राजा शिव प्रसाद सितारे हिंद, सदा सुखलाल या सदल मिश्र। ये आपके चार विकल्प हैं। क्वेश्चन नंबर पाँच है और पाँच का जो सही आंसर है आपका वह है यहाँ पर आपका राइट आंसर विकल्प नंबर सी राइट आंसर है। सदा सुखलाल आपका यहाँ पर सही आंसर है। सदा सुखलाल आपका सही आंसर है, विकल्प नंबर सी राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या है, तो देखिए श्याम सुंदर दास ने हिंदी गद्य के क्रम में निम्न को रखा। तो बताइए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर छः है और छः का सही आंसर क्या है? श्याम सुंदर दास ने हिंदी गद्य के क्रम में निम्न को रखा। तो छः का सही आंसर आपका यहाँ पर जो राइट आंसर है वह विकल्प नंबर बी है, इंसा अल्लाह खां, सदल मिश्र, लल्लू लाल और सदा सुख लाल। ये आपका राइट आंसर है, विकल्प नंबर बी आपका सही आंसर यहाँ पर होगा। अगला क्वेश्चन क्या है, नाम को राम से बड़ा किस भक्त कवि ने माना है? तो ये आपके लिए क्वेश्चन नंबर सात का सही आंसर बताना है। नाम को, राम से बड़ा किस भक्त कवि ने माना है? कबीरदास, रैदास, सूरदास, तुलसीदास, ये चार विकल्प दिए गए हैं। क्वेश्चन नंबर सात है अपना यहाँ पर, और सात का आपका जो राइट आंसर है वह है तुलसीदास। विकल्प नंबर आपका यहाँ पर डी राइट आंसर है, बिल्कुल सही डी जिन्होंने बताया है उनका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या है? किस कोटि में केवल एक ही रस भक्ति रस का प्राधान्य है? तो किस कोटि में, क्वेश्चन नंबर आठ का सही आंसर बताना है, किस कोटि में केवल एक ही रस भक्ति रस का प्रधान है? राम काव्य, कृष्ण काव्य, संत काव्य या सूफी काव्य। तो क्वेश्चन नंबर आठ का आपका जो सही आंसर है वह विकल्प नंबर बी यानी कि कृष्ण काव्य आपका यहाँ पर सही आंसर है, कृष्ण काव्य राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या है? तो देखिए ये रहा, ये रहा आपका अगला क्वेश्चन, सखी भावना से राम भक्ति में रसिकता का समावेश करता किसे माना जाता है? तो किसे माना जाता है ये आपके लिए यहाँ पर बताना है। क्वेश्चन नंबर नौ का सही आंसर क्या होगा? क्वेश्चन नंबर नौ का राइट आंसर क्या है? तो नौ का सही आंसर है अग्रदास। विकल्प नंबर सी आपका यहाँ पर राइट आंसर है, अग्रदास जिन्होंने बताया है उनका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, राजस्थानी, बुंदेली, भोजपुरी, अरबी, फारसी, संस्कृत के शब्दों का एक साथ प्रयोग किस रचना में दिखाई पड़ता है? वह रचना बताना है जिसमें इतने सारे शब्दों जो है राजस्थानी, बुंदेली, भोजपुरी, अरबी, फारसी, संस्कृत के शब्दों का एक साथ प्रयोग दिखाई पड़ता है। तो क्वेश्चन नंबर दस का सही आंसर है आपका रामचरितमानस। विकल्प नंबर डी आपका यहाँ पर सही आंसर है रामचरितमानस में। अगला क्वेश्चन है, तुलसीदास की किस रचना में कोई इतिवृत्त नहीं है, केवल एक भक्त का आत्मनिवेदन है? ये आपके लिए बताना है किस रचना में, ये बताना है किस रचना में कोई इतिवृत्त नहीं है, केवल एक भक्त का आत्मनिवेदन है। तो क्वेश्चन नंबर ग्यारह का राइट आंसर एक यानी कि विनय पत्रिका आपका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर बारह यहाँ पर पूछा गया है, रीति ग्रंथकारों के लिए अनुकरणीय कृति इनमें से कौन सी थी? ये बताना है कौन सी थी? रामचंद्रिका, रसमंजरी, काव्य प्रकाश, साहित्य दर्पण। तो बारह का सही आंसर बी राइट आंसर होगा रसमंजरी। रसमंजरी आपका यहाँ पर सही आंसर है, रसमंजरी राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर तेरह क्या है? क्वेश्चन नंबर तेरह, रसवादी आचार्य चिंतामणि का पूरा नाम क्या था? तो चिंतामणि का पूरा नाम बताना है। क्वेश्चन नंबर तेरह है, चार विकल्प भी आपके यहाँ पर दिए गए हैं, चिंतामणि, चिंतामणि शर्मा, चिंतामणि मिश्र, चिंतामणि त्रिपाठी। तो क्वेश्चन नंबर तेरह का सही आंसर चिंतामणि त्रिपाठी, विकल्प नंबर डी आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या है, देखिए, घनानंद किस मुगल बादशाह के दरबार में मीर मुंशी थे? तो मीर मुंशी थे तो किस मुगल बादशाह के दरबार में, ये आपके लिए यहाँ पर बताना है। मीर मुंशी थे तो ये आपका यहाँ पर जो सही आंसर है क्वेश्चन नंबर चौदह का विकल्प नंबर बी यानी कि मोहम्मद शाह रंगीला आपका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है, किसके प्रेम वर्णन में प्रेम लौकिक वासना से ऊपर उठकर अपने उदात्त स्वरूप को व्यक्त करता हुआ जो है विसर्जन हो गया है? तो क्वेश्चन नंबर पंद्रह का सही आंसर आपका यहाँ पर जो राइट आंसर है वह बताना है। तो पंद्रह का राइट आंसर है रसखान। रसखान यानी कि विकल्प नंबर सी आपका यहाँ पर सही आंसर है।
क्वेश्चन नंबर 16 यहाँ पर पूछा है, मार्क्सवादी विचारधारा से ओतप्रोत किस युग की कविता रही है? तो किस युग की कविता रही है ये आपके लिए बताना है। क्वेश्चन नंबर है आपका यहाँ पर 16, 16 का सही आंसर यहाँ पर क्या है? मार्क्सवादी विचारधारा से ओतप्रोत किस युग की कविता रही है? 16 का राइट आंसर आपका यहाँ पर डी राइट आंसर है, छायावादोत्तरीन युगीन जो है आपका राइट आंसर है, विकल्प नंबर डी राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 17 क्या पूछा गया है, भारतेंदु के बाद ब्रज भाषा और खड़ी बोली का प्रयोग किस कवि ने किया है? भारतेंदु जी के बाद में बताना है। क्वेश्चन नंबर 17 का राइट आंसर क्या है? 17 का सही आंसर, तो 17 का आपका जो सही आंसर है वह विकल्प नंबर आपका ये एक हरिऔध, हरिऔध आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या है, तो देखिए ये रहा आपका अगला क्वेश्चन, किस काव्य ग्रंथ में गोपियां विरहिणी नहीं अपितु कृष्ण की विरही हैं? तो किस काव्य ग्रंथ में, ये बताना है। क्वेश्चन नंबर 18 का सही आंसर क्या होगा? यहाँ पर चार विकल्प भी दिए गए हैं आपके, और क्वेश्चन नंबर 18 का राइट आंसर क्या होगा? जगन्नाथ दास कृत उद्धव शतक आपका विकल्प नंबर सी राइट आंसर है। सी राइट आंसर है, बिल्कुल सही, बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन है क्या है, आधुनिक कवियों में किसके काव्य में वीर रस की प्रधानता है? किसके काव्य में वीर रस की प्रधानता है ये बताने। क्वेश्चन नंबर 19 का सही आंसर, 19 का सही आंसर सियाराम शरण गुप्त, श्याम नारायण पांडे, गुरु भक्त सिंह भक्त या इनमें से कोई नहीं। तो 19 का सही आंसर है आपका यहाँ पर विकल्प नंबर बी यानी कि श्याम नारायण पांडे आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, रामधारी सिंह दिनकर का निधन कब हुआ? इनका जो निधन हुआ था कब हुआ था ये आपके लिए बताना है, निधन कब हुआ था दिनकर जी का। तो आपका 20 का राइट आंसर क्या है, विकल्प नंबर डी यानी कि उन्नीस सौ चौहत्तर, उन्नीस सौ चौहत्तर आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या है, देखिए अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है क्वेश्चन नंबर 21, क्या पूछा गया है, प्यार का बल्ब फ्यूज हो गया उपनाम का प्रयोग किस साहित्यकार बाद में विशेष रूप से उपलब्ध है? प्रगतिवाद में या नकेनवाद में, नई कविता में या प्रयोगवाद में? क्वेश्चन नंबर 21 है और 21 का सही आंसर है आपका यहाँ पर विकल्प नंबर डी यानी कि प्रयोगवाद आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, जयवर्धन किस प्रकार का उपन्यास है? जयवर्धन क्वेश्चन नंबर 22 का राइट आंसर सामाजिक, ऐतिहासिक, राजनैतिक, धार्मिक, ये आपके चार विकल्प यहाँ पर दिए गए हैं। क्वेश्चन नंबर 22 का सही आंसर होगा आपका विकल्प नंबर सी यानी कि राजनैतिक, राजनैतिक राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, शुद्ध यथार्थवाद का निरूपण किसके नाटकों से माना जाता है? क्वेश्चन नंबर 23 का सही आंसर बताइए, शुद्ध यथार्थवाद का निरूपण किसके नाटकों से माना जाता है? लक्ष्मी नारायण मिश्र, लक्ष्मी नारायण लाल या लक्ष्मी या उदय शंकर भट्ट या जयशंकर प्रसाद, ये आपके चार विकल्प हैं। क्वेश्चन नंबर 23 का सही आंसर बताना है, तो 23 का विकल्प नंबर 1 लक्ष्मी नारायण मिश्र आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या है, किस नाटककार पर इब्सन और शाह का सर्वाधिक प्रभाव है? तो किस नाटककार पर बताना है। क्वेश्चन नंबर 24 का सही आंसर क्या होगा? सेठ गोविंद दास, उदयशंकर भट्ट, लक्ष्मी नारायण मिश्र, उपेंद्रनाथ अश्क, ये आपके चार विकल्प हैं। क्वेश्चन नंबर है आपका 24, 24 का सही आंसर है आपका यहाँ पर विकल्प नंबर सी लक्ष्मी नारायण मिश्र आपका यहाँ पर सही आंसर है।
अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है? रेडियो रूपक के किस भेद में हास्य और व्यंग्य के माध्यम से किसी मार्मिक घटना की एक झलक प्रस्तुत की जाती है? तो रेडियो रूपक के किस भेद में हास्य और व्यंग्य के माध्यम से किसी धार्मिक घटना की एक झलक प्रस्तुत की जाती है? तो 25 का सही आंसर आपका डी यानी कि प्रहसन, प्रहसन आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या है? रासलीलाओं का भारत के किस शहरों में ज़्यादा सबसे ज़्यादा प्रचलन है? बिहार, पंजाब, आगरा या मथुरा? तो 26 का सही आंसर आपका यहाँ पर है, क्या है राइट आंसर? विकल्प नंबर डी यानी कि मथुरा आपका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या है? किस राज्य में नौटंकी लोक नाट्य का प्रचलन जो है सबसे कम है? ये आपके लिए बताना है, बिहार या पंजाब या हरियाणा या उत्तर प्रदेश। क्वेश्चन नंबर 27 का सही आंसर है बिहार, विकल्प नंबर 1 आपका यहाँ पर सही आंसर है। बाल साहित्य में स्रष्टा कौन है? बाल साहित्य में स्रष्टा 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 कौन है ये बताना है। तो 28 का राइट आंसर है आपका विकल्प नंबर बी यानी कि रामवृक्ष बेनीपुरी। रामवृक्ष बेनीपुरी राइट आंसर है। जिन ध्वनि चिन्हों द्वारा मनुष्य परस्पर विचार विनिमय करता है उसके समष्टि रूप को भाषा कहते हैं। किसकी परिभाषा है? ये परिभाषा बताना बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। ये परिभाषा किसकी है तो बताइए। क्वेश्चन नंबर उनतीस का सही आंसर, उनतीस का राइट आंसर बताना है। तो उनतीस का एक आपका राइट आंसर है बाबू राम सक्सेना, उनतीस का विकल्प नंबर एक। अगला क्वेश्चन क्या है देखिए, ये रहा आपका अगला क्वेश्चन। लोहे की दीवार के दोनों ओर किसका लिखा हुआ यात्रा वृत्तांत है? लोहे की दीवार के दोनों ओर किसका लिखा हुआ यात्रा वृत्तांत है? यशपाल, जैनेन्द्र कुमार, राहुल सांकृत्यायन, रामवृक्ष बेनीपुरी। क्वेश्चन नंबर तीस है, तीस का सही आंसर है विकल्प नंबर एक यानी कि यशपाल। यशपाल आपका सही आंसर है। पृथ्वी राज रासो कितने पृष्ठों का ग्रंथ है? कितने पृष्ठों का बताना है, पृष्ठों का ग्रंथ है ये बताना है। तो क्वेश्चन नंबर इकतीस का सही आंसर क्या है? इकतीस का सही आंसर डी यानी कि पच्चीस सौ, पच्चीस सौ आपका सही आंसर। अष्टछाप के कवियों में सूरदास के बाद किसका स्थान है? अष्टछाप के कवियों में सूरदास जी के बाद किसका स्थान है? कृष्णदास, कुंभनदास, चतुर्भुजदास या नंददास? तो बत्तीस का सही आंसर आपका यहाँ पर विकल्प नंबर डी राइट आंसर है नंददास। नंददास आपका सही आंसर, सूरदास जी के बाद नंददास। अगला क्वेश्चन क्या है? तो देखिए ये रहा आपका अगला क्वेश्चन यहाँ पर क्वेश्चन नंबर तैतीस, वल्लभाचार्य जी से दीक्षा लेकर गोवर्धन पर श्रीनाथ जी के मंदिर में कौन सा कीर्तन करने लगे, ये बताना है आपके लिए क्या होगा यहाँ पर राइट आंसर। तो देखिए वल्लभाचार्य जी से दीक्षा लेकर गोवर्धन पर श्रीनाथ जी के मंदिर में कौन कीर्तन करने लगे, तो कौन करने लगे थे कीर्तन? तो तैतीस का सही आंसर आपका बी यानी कि सूरदास, विकल्प नंबर बी आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, भारतेंदु मंडल में कौन शामिल नहीं है? नहीं है, शामिल नहीं है पूछा है तो कौन नहीं है भारतेंदु मंडल में शामिल? चौंतीस का सही आंसर आपका विकल्प नंबर डी यानी कि रा, राजा शिव प्रसाद सितारे हिंद आपका यहाँ पर सही आंसर है विकल्प नंबर डी।
अगला क्वेश्चन है, कौन स्वच्छंद धारा के कवि नहीं मानी जाती? देखिए इसमें भी आपसे नहीं मानी जाती पूछा है, तो कौन नहीं मानी जाती? नरेंद्र शर्मा, सियाराम शरण गुप्त, सुभद्रा कुमारी चौहान, दिनकर। ये चार विकल्प हैं। क्वेश्चन नंबर पैंतीस का सही आंसर बताना है। पैंतीस का राइट आंसर विकल्प नंबर एक नरेंद्र शर्मा। अगला क्वेश्चन, बौद्ध धर्म का केंद्र क्या है? ये आपके लिए बताना है। क्वेश्चन नंबर छत्तीस का सही आंसर, तो बौद्ध धर्म का केंद्र क्या था, था बताना है, तो क्या था? तो छत्तीस का सही आंसर है आत्म आत्मशुद्धि आपका सही आंसर है, आत्मशुद्धि आपका राइट आंसर होगा यहाँ पर। क्वेश्चन नंबर सैंतीस क्या है? सैंतीस का राइट आंसर यहाँ पर बताइए सभी लोग। तुलसीदास को उत्तर भारत का मेरुदंड किसने कहा है? तुलसीदास को महावीर प्रसाद द्विवेदी, आचार्य शुक्ल, नंद दुलारे वाजपेयी, हजारी प्रसाद द्विवेदी। क्वेश्चन नंबर सैंतीस है और सैंतीस का सही आंसर है आपका यहाँ पर क्या है राइट आंसर सैंतीस का? सैंतीस का सही आंसर आपका विकल्प नंबर यहाँ पर डी राइट आंसर है, हजारी प्रसाद द्विवेदी आपका सही आंसर। अगला क्वेश्चन है, पद्मावत की कथा कुल कितने खंडों में है? इसकी जो कथा है वह कुल कितने खंडों में है ये आपके लिए बताना है। संतावन, अंठावन, पैंसठ, बावन। तो आपका यहाँ पर सही आंसर है अड़तीस का विकल्प नंबर बी, यानी कि आपका अंठावन यहाँ पर सही आंसर है। सूफी साधना की अवस्थाओं में कौन नहीं है? नहीं है बताना है आपके लिए, तो कौन नहीं है ये बताइए। क्वेश्चन नंबर उनतालीस का सही आंसर, उनतालीस का सही आंसर बताना है। उनतालीस का डी नजाकत आपका यहाँ पर सही आंसर है, नजाकत आपका सही आंसर होगा। पद्मावत कथा का विभाजन किस रूप में हुआ है? पद्मावत कथा का विभाजन किस रूप में हुआ है ये बताना है। सभी लोग वीडियो को लाइक अवश्य कर लेंगे जिन्होंने अभी तक नहीं किया है। और क्वेश्चन नंबर चालीस का सही आंसर बी राइट आंसर है, यानी कि खंड में। पद्मावत कथा का विभाजन किस रूप में हुआ है? खंड में आपका यहाँ पर सही आंसर है। सूरदास पर किस पौराणिक ग्रंथ का प्रभाव है? तो क्वेश्चन नंबर इकतालीस का सही आंसर बताइए क्या है यहाँ पर इसका सही आंसर। महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर इकतालीस, सूरदास पर किस पौराणिक ग्रंथ का प्रभाव है? तो श्रीमद् भागवत आपका यहाँ पर सही आंसर है, विकल्प नंबर आपका यहाँ पर सी राइट आंसर है। भ्रमर गीत की रचना का उद्देश्य क्या है? इसके उद्देश्य बताना है। तो भ्रमर गीत की रचना का उद्देश्य सगुण पर निर्गुण की बजाय, ज्ञान पर भक्ति की बजाय, गोपियों पर गोपियों का विरह चित्रण या भक्ति पर ज्ञान की बजाय, ये आपके चार विकल्प हैं। क्वेश्चन नंबर बयालीस है बी राइट आंसर है, यानी कि ज्ञान पर भक्ति की बजाय, ये आपका सही आंसर है। विट्ठलनाथ के कौन शिष्य नहीं थे? नहीं थे बताना है यहाँ पर, तो कौन नहीं थे ये आपके लिए बताना है, बताइए। क्वेश्चन नंबर बयालीस का सॉरी तैतालीस का सही आंसर क्या है? तो तैतालीस का सही आंसर है मलूकदास। मलूकदास आपका यहाँ पर सही आंसर है। घनानंद का निधन कब हुआ? क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर का सही आंसर बताइए। चार विकल्प आपके यहाँ पर दिए गए हैं, उन सत्रह सौ पचास, सत्रह सौ साठ, सत्तर सौ सत्तर, सत्तर सौ अस्सी, ये आपके लिए बताना है।
तो घनानंद का निधन कब हुआ? चवालीस का बी राइट आंसर है, 1760 आपका यहाँ पर सही आंसर है। उत्तर मध्यकाल का दूसरा नाम क्या है? भक्तिकाल, श्रृंगार या वीर या करुण का। तो ये आपके चार विकल्प दिए गए हैं। क्वेश्चन नंबर 45 का सही आंसर बताना है। उत्तर मध्यकाल का दूसरा नाम जो है क्वेश्चन नंबर 45 का आपका बी राइट आंसर है, यानी कि उत्तर मध्यकाल का दूसरा नाम श्रृंगार काल। अगला क्वेश्चन क्या है? विद्यापति का जन्म किस ईस्वी सन के आसपास हुआ था? किस ईस्वी सन के आसपास हुआ था? क्वेश्चन नंबर 46 का सही आंसर बताना है। तो 46 का सही आंसर है आपका यहाँ पर क्या है राइट आंसर? 46 का महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और आपका सही आंसर विकल्प नंबर एक 1360। अगला क्वेश्चन क्या है? किस राजा की मृत्यु के बाद विद्यापति निराश्रित घूमते रहे? तो कर्मादित्य या देवादित्य, गणेश्वर या इनमें से कोई नहीं। ये आपके चार विकल्प हैं। क्वेश्चन नंबर 48 का सही आंसर बताना है। किस राजा की मृत्यु के बाद विद्यापति निराश्रित घूमते रहे? 48 का आपका यहाँ पर राइट आंसर है सी, यानी कि गणेश्वर। गणेश्वर आपका सही आंसर। अगला क्वेश्चन क्या है? सूफी शब्द की उत्पत्ति किस शब्द से हुई है? सूफी शब्द जो है, सूफी शब्द इसकी उत्पत्ति किस शब्द से हुई है? सफा, सूफ, सूफियाना या साफ। तो आपका यहाँ पर राइट आंसर है उनचास का बी, यानी कि सूफ आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन नंबर 50 आपसे यहाँ पर पूछा गया है। क्या पूछा है? भ्रमर गीत सूर्य के किस ग्रंथ का अंश है? भ्रमर गीत सूर्य के किस ग्रंथ का अंश है? तो ये आपके लिए बताना है। तो आपका यहाँ पर सही आंसर क्या होगा? चार विकल्प भी दिए गए हैं, तो आपका राइट आंसर है विकल्प नंबर सी, यानी कि सूर सागर आपका यहाँ पर सही आंसर है। विकल्प नंबर सी आपका यहाँ पर राइट आंसर है। बहुत बढ़िया, सूर सागर जिन्होंने बताया है उनका सही आंसर है। तो इस प्रकार अपने यहाँ पर बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन कंप्लीट हुए। कैसा लगा ये वीडियो आप कमेंट में जरूर बताएं। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो की जानकारी आपके यहाँ तक पहुंचे। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करना है ताकि अन्य लोग भी यह वीडियो देख सकें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। तो सभी लोग वीडियो को लाइक अवश्य कर लें। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।